जय हिंद दोस्तों, मैं मुकेश कुमार notebook Studies में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो कैसे चल रही है आप लोगों की तैयारी, मुझे ज़रूर बताइए। तो अब से लगभग मात्र 30 दिन रह गया, एक महीना रह गया, 30-35 दिन जो बच रहा है, तो मात्र आप मान के चलिए कि 30 दिन रह गया। और इस 30 दिन में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका, आप क्या तैयारी कर रहे हैं, आप क्या पढ़ रहे हैं, आप कैसे रिवीजन कर रहे हैं। तो महत्वपूर्ण जो टॉपिक होते हैं, जहाँ से अक्सर जब आप ट्रेंड देखिएगा, जहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उन्हीं टॉपिकों के ऊपर मैं कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आया हूं जो कि आपके आने वाले bihar daroga के एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा, याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा वीवीआई बहुत महत्वपूर्ण हो जाएंगे। तो आपको हर हाल में किसी भी कीमत पर इस टॉपिक से जितना यहाँ दिया गया इस टॉपिक को आपको कर लेना है, जैसे भी कर लेना है। आप लूसेंट से कीजिए, क्राउन से कीजिए, घटना चक्र से कीजिए या कोई अन्य बुक से कीजिए, लेकिन उस टॉपिक पे अपना कमांड बना लीजिएगा। अगर वहाँ से क्वेश्चन आए तो वहाँ छूटे नहीं। ध्यान रखिएगा, जितना मैं टॉपिक दिया हूँ हर टॉपिक से लगभग आपको देखिएगा एक से दो क्वेश्चन जरूर मिलेगा। अगर इस टॉपिक को करते हैं तो आपका 50 क्वेश्चन के आसपास कहीं नहीं जाएगा, 50-55 जो है क्वेश्चन एकदम आराम से मिलेगा। और जो लोग मेरे टेलीग्राम से जुड़े, मैं बता दूं कि अगर आप लोग टेलीग्राम से जुड़े तो मैं कोशिश करूंगा इस टॉपिक को टेलीग्राम क्यूज के माध्यम से, होमवर्क सीरीज के माध्यम से इसको मैं आप लोगों को पूरा करा दूं, ताकि अगर आप लोगों को जब एक फोर्स दिया जाएगा कि आपको 24 घंटे के अंदर करना है तो कैसे करना है, उस पर मैं अलग से वीडियो ला दूंगा। तो आप लोग इस, <coughs> इस टॉपिक को जरूर कर लीजिएगा। कौन कौन से टॉपिक है आइए इसको हम लोग तो देखिए, मेनली जीके जीएस का मैं बात कर रहा हूँ, GK GS, GK general knowledge और जनरल स्टडी के बारे में, ठीक है। जैसे सबसे ज़्यादा आप लोग जानते हैं कि क्वेश्चन जो आता है, अगर bihar daroga की बात करें तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपका तीन सेगमेंट से रहता है, एक हिस्ट्री, एक आपका साइंस और एक आपका current affair. Current affair daily quiz चल रहा है, डेली का डेली रात 8 बजे, उसमें आपको एडुटेरिया करा दिया गया और स्पीडी चल रहा है। जीके जीएस की बात करें तो इसमें आपको हिस्ट्री और साइंस पे ज़्यादा फोकस करना है, वहाँ से आपको लगभग 45 क्वेश्चन दिख जाएंगे। तो चलिए हिस्ट्री के बात कर रहे हैं कि हिस्ट्री में आखिर कौन से टॉपिक को पढ़ना है और किस टॉपिक पे पढ़ना, आपको सब टॉपिक है लेकिन इस पे ज़्यादा फोकस करना है। ऐसा नहीं है कि मैं जो बता रहा हूँ सिर्फ उसको पढ़ना है, सब करना है लेकिन इस पे ज़्यादा फोकस कीजिएगा। चलिए, जैसे कि हिस्ट्री, हिस्ट्री में अगर हम लोग देखें <clears throat> तो यहाँ देख सकते हैं कि मैं सबसे पहले लिखा हूँ बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म और जैन धर्म, क्योंकि यह बौद्ध धर्म और जैन धर्म का प्रसार जो हुआ था वह आपका बिहार से ही शुरू हुआ था, ठीक है। जैसे आप जाओ दोनों जानते हैं कि बौद्ध और जैन का जो प्रसार पूरे भारत में, आबाद में, विदेशों में भी हुआ, तो इसका जड़ कहीं ना कहीं, इसका मूल जो है हमारे बिहार से संबंधित है। तो बौद्ध जैन सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं प्राचीन भारत के अंतर्गत। उसके बाद मगध का उत्कर्ष, मगध पटना के आसपास का क्षेत्र, पटना गया क्या जो क्षेत्र है मगध कहलाता था, तो उसको जरूर कर लेना क्योंकि वहाँ उत्कर्ष कैसे हुआ, कौन कौन से वंश आपका शासन किए थे, ध्यान रखना है। हर एक वंश से शुरू होता है, ठीक है। महाजनपद, 16 महाजनपद जिसकी जानकारी अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र से मिलता है। किस महाजनपद की राजधानी कहाँ थी, और स्थिति क्या थी उसको ध्यान रखिएगा, वहां के शासक कौन थे, किसका विवाह संबंध किससे हुआ था, ये सब इंपॉर्टेंट होते हैं। मौर्य वंश, मौर्य चंद्रगुप्त मौर्य आप लोग जानते होंगे कि विष्णुगुप्त की सहायता से गद्दी प्राप्त किए थे, नंद वंश के अंतिम शासक को पराजित कर। तो ये प्राचीन भारत में ज्यादा नहीं दूंगा। आप सोच रहे होंगे कि हड़प्पा सभ्यता नहीं दी है, वैदिक सभ्यता नहीं दी है, पूरा पाषाण काल नहीं दिए सर, ठीक है, वहां से क्वेश्चन कम आते हैं, लेकिन आपको इतना जरूर फोकस करना है ताकि यहां से अगर क्वेश्चन आए तो, क्योंकि इसका इन, इनकी मूल जो है, इनकी जड़ जो है वह आपका बिहार से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट आते हैं मध्यकालीन भारत। मध्यकालीन भारत में जो आपको करना है वह है आपका मात्र दो पे ज़्यादा फोकस कीजिएगा। एक दिल्ली सल्तनत, दिल्ली में जो आपका वंश जो आए थे, सबसे पहले आप, आप आ गए थे गुलाम वंश, तो वहां से शुरू कीजिएगा, ठीक है। दिल्ली सल्तनत को पूरा, इसका प्रशासनिक व्यवस्था को भी देखिएगा, प्रशासन कैसा था, गुप्तचर व्यवस्था कैसी थी, सब कुछ, ठीक है। और आपका सांस्कृतिक वो सब देखिएगा, कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद, कुतुब मीनार जो भी बनाया गया, तो पूरा दिल्ली सल्तनत बढ़िया से कीजिएगा। यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर मिलेगा, दो क्वेश्चन अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज तुगलक, ये तीन को सबसे ज्यादा पढ़िएगा। नेक्स्ट आ जाते हैं मुगल वंश। मुगल बाबर द्वारा जो इब्राहिम लोदी को, दिल्ली वंश के अंतिम शासक जो इब्राहिम लोदी को परास्त करके मुगल वंश की स्थापना की गई थी, तो ये मुगल वंश को आपको करना है 1526 से लेके लास्ट आपका उत्तरवर्ती मुगल काल, वहां तक पूरा मैं बता रहा हूं। तो उत्तरवर्ती मुगल, हालांकि आप अगर औरंगजेब भी कर रहे हैं तो वहां से आपको दो तीन क्वेश्चन, दो क्वेश्चन मुगल वंश से आपको जरूर देखने को मिलेगा। तो मुगल वंश करेंगे, यहाँ भी आपको इनका साहित्यिक प्रशासनिक व्यवस्था सभी कुछ करना है। नेक्स्ट आ जाते हैं आधुनिक, आधुनिक भारत। सबसे ज्यादा क्वेश्चन अगर हिस्ट्री में कहीं से रहेंगे तो वह है आधुनिक भारत, और कुछ क्वेश्चन आपको बौद्ध, जैन और मगध से मिलेंगे। तो आधुनिक भारत सबसे ज्यादा इसमें भी इंपॉर्टेंट है आपका गवर्नर जनरल, वाइसराय, या फिर आप लोग जिसको गवर्नर जनरल या वाइसराय कहते हैं। तो यहाँ से एक क्वेश्चन एकदम फिक्स है, एकदम लिख लीजिए, आज मैं बोल दे रहा हूं कि यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर रहेगा। गवर्नर, भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन हुए, 1833 के चार्टर एक्ट के तहत कौन जनरल गवर्नर बने, कौन से गवर्नर जनरल ने क्या काम किया, लॉर्ड कर्जन क्या किए, ठीक है, वेलिंगटन क्या किए, 1942 के स्वतंत्रता आंदोलन के समय गवर्नर जनरल, तो सारा गवर्नर जनरल को आपको ध्यान रखना है। यहाँ से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, कौन से गवर्नर ने क्या काम किया है। नेक्स्ट आ जाएंगे विद्रोह एवं केंद्र। आप लोग जान रहे हैं कि आधुनिक भारत में बहुत से विद्रोह हमारे, हम लोग, हमारा जो देश है गुलामी की दो सौ तो दो सौ वर्ष की दास्तां को झेला है, तो उस बीच विद्रोह और केंद्र देखना है कहाँ कहाँ विद्रोह हुआ था। अच्छा, विद्रोह में आपका अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भी इसमें शामिल हो जाएगा, और कुछ जैसे फराइजी आंदोलन हुआ था, मुंडा आंदोलन हुआ था, विद्रोह, तो ये विद्रोह के केंद्र कौन थे, उनके नायक कौन थे, उनके नेता कौन थे, ये जरूर देखिएगा। नेक्स्ट आ जाते हैं गांधी युग। गांधी युग सबसे ज्यादा अगर क्वेश्चन पूरे में बोलिए तो गांधी युग से आएंगे, ठीक है। गांधी युग, महात्मा गांधी का जब आगमन हो जाता है 1915 में महात्मा गांधी भारत में आ जाते हैं, तो वहां से लेके 1942 तक भारत छोड़ो आंदोलन तक महात्मा गांधी का जो जो काम हुआ है, तो उसको जरूर देख लेना। समय मिलता है तो थोड़ा सा बंगाल विभाजन को भी देख लीजिएगा 1905 वाला। तो गांधी युग इंपॉर्टेंट है। गांधी युग में आप ध्यान रखिएगा, महात्मा गांधी के आगमन से लेके 1942 तक अब रॉलेट एक्ट हो, एक्ट हो रहा है, जलियांवाला बाग हत्याकांड हो रहा है, असहयोग आंदोलन हो रहा है, सविनय अवज्ञा आंदोलन हो रहा है, चोरी चोरा कांड हो रहा है, तो सब इसी बीच में हो रहा है। नेहरू एक्ट आ रहा है, सारा कुछ हो रहा है, ठीक है। साइमन कमीशन गो बैक नारा लग रहा है, तो सारा कुछ गांधी युग में आ जाएगा। तो ये आपको काफी ज्यादा क्वेश्चन, सबसे यहां से क्वेश्चन मतलब कोई काट ही नहीं सकता कि यहां से क्वेश्चन नहीं आए। तो इसको आपको बहुत ही बढ़िया से ल्यूसेंट क्राउन, घटना चक्र कहीं से भी कीजिए, लेकिन कीजिए। नेक्स्ट आएंगे कांग्रेस अधिवेशन, एक क्वेश्चन फिक्स, कांग्रेस अधिवेशन आपका जो 1885 में कांग्रेस की स्थापना हुई, आधुनिक जो आप देख रहे हैं कांग्रेस, इसकी जड़ 1885 में कांग्रेस का स्थापना हुआ था, तो वहां से कलकत्ता में हुआ था, है ना, तो वहां सॉरी बंबई में हुआ था। तो बंबई में जो स्थापना हुआ है कांग्रेस का, वहां से लेके आपको 1947 तक कांग्रेस का कहाँ कहाँ अधिवेशन हुआ, महात्मा गांधी किस अधिवेशन में भाग लिए, सुभाष चंद्र बोस किस में लिए, ठीक है, पहले मुस्लिम कौन थे, पहले आपका अंग्रेज कौन थे, सबसे ज़्यादा अधिवेशन कहाँ, मतलब सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेंट अध्यक्ष कौन किए थे, किस अधिवेशन की क्या मुख्य थी, असहयोग आंदोलन किस अधिवेशन में भाग लिया गया, पहली बार जनगण जनगणना कब गाया गया, पहले बार वंदे मातरम कहाँ गया, कहाँ गाया गया, उस 1907, 1916, 1926, 1930, 29, जितना अधिवेशन है सब यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कांग्रेस अधिवेशन, इसको एकदम इंपॉर्टेंट रखिएगा। नेक्स्ट आ जाएंगे भारतीय संविधान, इंडियन पॉलिटी, यहाँ से 7-8 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे इंडियन पॉलिटी से। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो रहेगा चार्टर एक्ट, जो भारतीय संविधान का निर्माण हुआ, इसका नींव रखा गया। तो ये कहीं ना कहीं जो अंग्रेजों द्वारा चार्टर एक्ट लाया गया था 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से, वहां से शुरू होगा और 1947 का जो भारत स्वतंत्र अधिनियम था वहां तक। तो किस चार्टर एक्ट की क्या प्रमुख विशेषता थी, जैसे 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, जिसके तहत भारत में आप लोग जानते हैं कि आपका सुप्रीम कोर्ट का व्यवस्था किया गया था, तो शुरुआत आपका वहीं से हुआ, तो संविधान के निर्माण की प्रक्रिया आपका यहीं से शुरू हो जाता है। तो ये चार्टर एक्ट 1773, फिर आपका पिट्स इंडिया एक्ट, जितना भी सब कुछ आया जाएगा 1833, 1813, 1857, तो जितना भी आपका चार्टर एक्ट आपको सब कर लेना है 1947 तक, 1909, 1919, 1935, सारा कुछ आप इसको कर लीजिएगा। नेक्स्ट आ जाते हैं अनुच्छेद। अनुच्छेद संशोधन एकदम फिक्स है, यहाँ से क्वेश्चन रहेंगे, एक दो क्वेश्चन अनुच्छेद से, एक दो क्वेश्चन संविधान संशोधन से। तो ये इंपॉर्टेंट जो अनुच्छेद है, हालांकि आप लोग अगर टेलीग्राम से जुड़े तो मैं मैक्सिमम कवर कर दिया और फिर रिवीजन में कवर कर दूंगा। तो अनुच्छेद और संशोधन आपको कर लेना है। संविधान संशोधन दक्षिण अफ्रीका से लिया गया या पार्ट, तो किस संविधान संशोधन में क्या हुआ, और 100 से लेकर 105 तक के संशोधन को जरूर कीजिएगा। यूपी एसआई में वहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है। तो 100 से 105 का संशोधन स्पेशली क्योंकि बच्चे वहाँ उस समय उस संशोधन को नहीं करते हैं। फिर है मूल अधिकार, फंडामेंटल राइट। आप जन्म लिए हैं इंडिया में, आपको ऑटोमेटिक फंडामेंटल राइट मिल जाता है। आप जन्म, इसके लिए कहीं आपको एप्लीकेशन देने का जरूरत नहीं है, डीएम ऑफिस, सीएम ऑफिस कहीं नहीं जाना है। तो मूल अधिकार फंडामेंटल कि क्या क्या फंडामेंटल राइट्स है, आपके मूल अधिकार क्या है। संविधान द्वारा जो है शुरू में <clears throat> सात मूल अधिकार दिया गया था, लेकिन फिर हटा दिया गया उन्नीस, और अब वर्तमान में छह फंडामेंटल राइट्स आपको दिए गए हैं। तो उन छह को ध्यान में रखना है, खासकर उन्नीस, बीस, इक्कीस, इसको जरूर याद रखिएगा। यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं उन्नीस सौ बत्तीस, और आपका फिर जाके मूल अधिकार के संबंध में किसने क्या कहा है, भीमराव अंबेडकर ने क्या किया, तो ये मूल अधिकार को अच्छा कीजिएगा। भारतीयों को कौन सा मूल अधिकार प्राप्त है, विदेशी को कौन सा मूल अधिकार प्राप्त है, यहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना सबसे ज्यादा रहती है। नेक्स्ट आएंगे संसद। संसद संसद कैसे बनता है? संसद जो बनता है वह राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से मिलके, तो ये तीनों को पढ़ना है, राष्ट्रपति को भी पढ़ना है, लोकसभा को भी पढ़ना है और राज्यसभा को भी। अच्छा से कीजिएगा, क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी ज्यादा रहता है। और उसके साथ साथ उपराष्ट्रपति को भी जोड़ लीजिएगा, ज्यादा नहीं आता है, उपराष्ट्रपति भी छोटा सा टॉपिक है, कवर कीजिएगा। फिर मुख्यमंत्री और विधानमंडल। मुख्यमंत्री देखिए, मंत्रिपरिषद में आप जो आप पढ़िएगा अगर, तो प्रधानमंत्री को अगर थोड़ा पढ़ सकते तो ठीक है, नहीं तो राज्यों से, क्योंकि या राज्य का आपका एग्जाम हो रहा है, ठीक है, बिहार राज्य का, तो आपको मुख्यमंत्री और विधानमंडल, विधानमंडल भी बात वही हो गई कि विधानसभा, विधान परिषद और आपका राज्यपाल मिला के विधानमंडल का निर्माण होता है। जहां विधान परिषद नहीं है वहां सिर्फ विधानसभा और राज्यपाल। तो विधानमंडल को पढ़ना है। निर्वाचन, निर्वाचन कैसे होता है, जो चुनाव की प्रक्रिया होती है, ठीक है, अनुच्छेद, अनुच्छेद पंद्रह, सॉरी <clears throat> भाग पंद्रह अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस के बीच में निर्वाचन का संविधान में दिया गया। तो ये, ये यहाँ से भी क्वेश्चन आपका तय है। और वर्तमान में आप लोग कमेंट कीजिएगा कि मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, ठीक है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है, आप मुझे कमेंट कीजिए। नेक्स्ट आते हैं अनुसूची। अनुसूची क्या है, जैसे हम लोग कोई बुक पढ़ते हैं तो देखते हैं इंडेक्स रहता है एक टेबल फॉर्म में, ठीक उसी प्रकार जो है अनुसूची भी में भी लिखे रहता है कौन सा चीज क्या कहाँ दिया गया है। तो अनुसूची को आपको करना है और किस अनुसूची में क्या शामिल है, पहली अनुसूची में क्या है, नौवीं अनुसूची सबसे इंपॉर्टेंट, नौवीं और दसवीं क्वेश्चन छप जाता है वहां से। स्रोत, संविधान का स्रोत किस देश के संविधान से क्या क्या लिया गया है, जैसे मूल अधिकार कहाँ से लिया गया है, आपातकाल व्यवस्था जो राष्ट्रपति शासन लग जाता है वह कहाँ से लिया गया, हर हर एक चीज तो आप स्रोत को देख लीजिएगा। मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिया गया, उसके बाद मूल कर्तव्य, कुछ मूल कर्तव्य हम लोग, हम इंडियन का भी कुछ फर्ज बनता है कि अपने देश के प्रति हमारा कुछ मौलिक कर्तव्य, फंडामेंटल ड्यूटीज होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि जन्म ले लिया और कहीं भी तोड़ फोड़ कर रहे हैं, सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचा रहे हैं, मत कीजिए ऐसा, ठीक है। तो मूल कर्तव्य जो है फंडामेंटल ड्यूटीज यहाँ, तो ये जो इस तरफ का आप देखें तो सारा का सारा टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट, और इसको बढ़िया से कीजिए और इसको मैं जल्द जो है एक वीडियो लेके आऊँगा। नेक्स्ट आ जाते हैं जल्दी सा, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं करूँगा।
ज्योग्राफी, ज्योग्राफी में आपका भारत का भूगोल और वर्ल्ड भूगोल और उसको साथ साथ मैं फिजिकल भूगोल में कर दिया। टॉपिक टॉपिक सिर्फ बता रहा हूँ। भारत का भूगोल में अवस्थित अवस्थिति तथा विस्तार, मतलब उत्तर में क्या है, कौन से राज्य, दक्षिण में क्या है, किसकी सीमा किससे लगती है, किस राज्य की सीमा कितने देशों से लगती है, बंगाल की सीमा कितने से देश से लगती है, नेपाल की कितना कितने, जम्मू कश्मीर की सीमा किस किस से लगती है। तो ध्यान से पढ़िए, लुसेंट का हमें बहुत बढ़िया दिया गया है। नदियाँ, भारत की नदियाँ पढ़ना है, नेशनल पार्क पढ़ना है, मिट्टी पढ़ लेना है, ठीक है। नदी घाटी परियोजना एकदम इंपॉर्टेंट है, नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है। भौतिक स्वरूप, भारत का भौतिक स्वरूप को भी साथ साथ में आपको देख लेना है, फिजिकल जो है उसका मैप को, ठीक है। भौतिक भूगोल, फिजिकल ज्योग्राफी में बोल पढ़ना है आपको। सौर मंडल वीवीआई है, एक क्वेश्चन गारंटी है कि सौर मंडल का बिना bihar daroga में क्वेश्चन आया ही नहीं है, तो सौर मंडल आपको पढ़ लेना है, एक क्वेश्चन फिक्स है यहाँ से। जलधारा, गर्म जलधारा, अटलांटिक महासागर की जलधारा, हिंद महासागर की जलधारा, ठीक है, प्रशांत महासागर कौन सी गर्म जलधारा ठंडी है, कौन सी गर्म है, आपको ये करना है। पर्वत पठार मैदान स्थल मंडल का पार्ट है, इसको एक बार देख लेंगे। भूकंप, ज्वालामुखी छोटा छोटा टॉपिक है, पूछ दिया जाता है, हालांकि सबसे इंपॉर्टेंट सौर मंडल है और जलधारा इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन दोनों में एक एक रहेगा, ठीक है। ज्वालामुखी छोटा सा पार्ट है, कौन से देश में कौन सा ज्वालामुखी है, कौन प्रसुप्त ज्वालामुखी है, कौन सुस्त ज्वालामुखी है, ठीक है, मोनोलोवा कौन सा है, कोटापैक्सी कौन सा है, ये सबको ध्यान रखना है। वायुमंडल, वायुमंडल से पूरा आपको ध्यान रखना है, गैसों का मिश्रण है तो समताप मंडल, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, बहिर्मंडल, आयन मंडल, बहिर्मंडल, ये सब सबको आयन मंडल सब देख लीजिएगा। फिर है झील, <coughs> झील और जल संधि, कौन सी जल संधि किनको जोड़ती है, देख लेना है। इंपॉर्टेंट अब आ जाता है फिजिक्स। फिजिक्स में दो चैप्टर वीवीआई सबसे इंपॉर्टेंट, प्रकाश लाइट और ध्वनि साउंड, ये दो को इंपॉर्टेंट है, जरूर कीजिएगा। उसके बाद रेडियो सक्रियता यानी रेडियो एक्टिविटी, यहाँ से भी क्वेश्चन है, लेकिन ये प्रकाश और ध्वनि को जरूर करना है किसी भी कीमत पे, सबसे इंपॉर्टेंट। यहाँ से क्वेश्चन आपका तीन मतलब दो दो चार क्वेश्चन आपको ऑलरेडी एकदम फिक्स है। फिर मात्रक, यूनिट, गति, मोशन, गुरुत्वाकर्षण जो है आपका ग्रेविटेशनल, उसको देख लेना है, और तरंग वेव, ये इतना कीजिएगा, बहुत ज़्यादा मैं नहीं दे रहा हूँ कि आपको पढ़ ले, छाट के लाया हूँ, लगभग साठ बासठ टॉपिक है, और हर टॉपिक को अगर हर दिन दिन तीन टॉपिक भी करेंगे तो 20 दिन कर लेंगे, और उसके बाद 10 दिन में उसको रिवीजन कर लेंगे। तो 20 दिन में हमको टॉपिक पूरा करना है और फिर 10 दिन में पूरा टॉपिक को दो बार रिवीजन कर लेना है। केमिस्ट्री, क्योंकि आप लोग पहले से भी पढ़े होंगे और जो नए स्टूडेंट हैं मान लीजिए, तो उनको आपको थोड़ा सा देख लेना है। केमिस्ट्री रसायन में परमाणु संरचना, एटॉमिक पूरा मॉडल आपको देखना है। <coughs> तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, तत्वों को जो सजाया गया है आवर्त सारणी में, पीरियोडिक टेबल में कहाँ सजाया गया है, ठीक है, तो उसको देख लेना है। इनर्ट गैस कहाँ रखा गया, धातु कहाँ रखा गया, उपधातु कहाँ है, और फिर इसके अंतर्गत धातु का क्या जो है उसको देख लेना है। ईंधन, ईंधन से क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं, धातु, अधातु, मिश्र धातु, एलॉय, ठीक है, आपको देखना है कौन सा किससे मिलके बनता है, तांबा किससे किससे मिलके बनता है, ये सब देख लेना है। नेक्स्ट आते हैं बायोलॉजी, इंपॉर्टेंट है। साइंस में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बायोलॉजी से पूछे जाएंगे, सबसे ज़्यादा, इसलिए मैं पूरा बायोलॉजी, इसलिए मैं पूरा बायोलॉजी को जो हूँ पूरा पूरी तरह से ख़त्म किया हूँ टॉपिक वाइज देके, तो ये भी रिवीजन का पार्ट है, ये भी रिवीजन में चलेगा। नेक्स्ट आते हैं बायोलॉजी में आपका कोशिका विज्ञान, सेल सेल आपको देखना है। उसके बाद पादप रोग, पादप रोग जो पेड़ पौधे होते हैं उसको पादप कहते हैं, उसमें कौन कौन से रोग होते हैं उसको ध्यान रखना है। पादप हार्मोन किसके चलते कौन से बौना पौधा को लंबा किया जाता है, पत्ते झड़ने को रोकने के लिए कौन सा हार्मोन का यूज करेंगे उसको देखेंगे। पारिस्थितिकी, इकोलॉजी, वीवीआई है, जरूर इसको कीजिएगा, अलग से कीजिएगा, काफ़ी यहाँ से एक दो क्वेश्चन मिलेंगे। प्राणी विज्ञान, जूलॉजी, <coughs> मानव रक्त, ह्यूमन ब्लड कैसे बनता है, पूरा इसका बायोलॉजी में बढ़िया से कीजिए। मानव शरीर तंत्र, हमारा जो शरीर तंत्र है, आपका अंतर्स्रावी ग्रंथि, ग्रंथि पूरा ग्लैंड को देख लेना है। उसके बाद मानव रोग क्या, किस कमी से, विटामिन की कमी से क्या हो सकता है, कौन सा रोग होता है, वायरस किससे, बैक्टीरिया किससे, फंगस का कैसे, कौन कौन से रोग होते हैं, ठीक है। तो मानव रोग से इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आना ही आना है। और विज्ञान की शाखा, विज्ञान की महत्वपूर्ण शाखा जो बायोलॉजी का लास्ट में एक चार्ट दिया गया है वहां से जरूर पढ़ लीजिएगा। जैसे जेरेंटोलॉजी किसको कहते हैं, पीसीकल्चर किसको कहते हैं, ये फाइकोलॉजी किसको है, माइकोलॉजी क्या है, ये सारा टॉपिक आपको करना है। इकोनॉमिक्स में बहुत ज़्यादा आपको नहीं भटकना है, दो तीन टॉपिक लिख दिया बस उतना कीजिएगा। पंचवर्षीय योजना जो है आपका आर्थिक नियोजन का पार्ट है, तो इसको कर लीजिएगा बारहवीं पंचवर्षीय योजना तक। और उसके बाद आप लोगों को पता है कि नीति आयोग का स्थापना हो गया था, तो नीति आयोग और पंचवर्षीय योजना को कर लेना है। किस पंचवर्षीय योजना का क्या मुख्य उद्देश्य था, कौन सा मॉडल किस पे आधारित था, ठीक है, और मुख्य उद्देश्य कौन कौन सा काम हुआ, बस इतना कर लीजिएगा। और उसका कार्यकाल, अनवरत योजना कौन सा था, ये सब सब जब पढ़िएगा तो पता चल जाएगा कि ये हुए हैं आप लोग। बैंकिंग थोड़ा देख लेना, मुद्रा का पार्ट है, इसमें बैंकिंग और सेबी दोनों देखिएगा। आर्थिक विकास, आर्थिक विकास के लिए क्या मापदंड होना चाहिए, ठीक है, प्राथमिक क्षेत्र में कौन होना चाहिए, आपका द्वितीय क्षेत्र में कौन है, तृतीय क्षेत्र में क्या है। राष्ट्रीय आय और बजट 2021 को देख लीजिएगा आर्थिक सर्वेक्षण के साथ। तो ये सारा टॉपिक आपको करना है। इसके साथ साथ 2011 का जनगणना से क्वेश्चन एकदम निश्चित है, एक क्वेश्चन 2011 का जनगणना। और जब जनगणना पढ़िएगा तो इसको बिहार के संदर्भ में पढ़िएगा। जैसे कि अगर कोई भी क्वेश्चन है कि आ, सबसे ज़्यादा जनसंख्या अगर है उत्तर प्रदेश में, तो बिहार का जनसंख्या कितना उसमें स्थान है, ठीक है, उत्तर प्रदेश का कौन सा है, बिहार का क्रम कौन सा है, जनसंख्या घनत्व तो सबसे ज़्यादा अगर बिहार का है तो दूसरा नंबर पर, सब जानते हैं जनसंख्या घनत्व तो बिहार का सबसे ज़्यादा, तो दूसरा में कौन है, भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है, बिहार का जनसंख्या घनत्व कितना, दोनों को कोरिलेट करके पढ़िएगा।
उसके बाद आपका करंट मैं बता दिया कि स्पीडी और एडुटेरिया को चार्ट चाहिए, जैसे भी होता है, जितना भी हो सकता है, नहीं हो पा रहा है मैं मैं लगातार अपने टेलीग्राम पे करा रहा हूँ। तो इतना आप लोग कीजिए, और अगर आप लोगों का रिस्पांस ठीक रहता है तो फिर मैं आगे इस पे जो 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 टॉपिक है इसको मैं अपने क्विज में जरूर शामिल करूँगा। Take care, best of luck, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।